सीरीज पानल के क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है कि अगर आपको यहां पर 60 वोल्ट की बैटरी गिवन है इंटर्नल रिजिस्टेंस बिल्कुल भी ने गिवन है ये चार रिजिस्टेंस गिवन है आपको टोटल करंट बताने है बैटरी में से कितना निकला सबसे पहले मुझे ये बताओ ये दो resistances किसमे हैं in series क्योंकि current की value उनमें क्या रहेगी same तो 5 और 10 series में तो क्या रहेगा 15 फिर ये 15 और 10 किसमें हो जाएंगे in parallel तो R1 into R2 by R1 plus R2 6 तो इन दोनों की जगा 6 लगेगा 6 और 18 किसमें हो जाएंगे in series तो total resistance add करके 18 और 6 और total current क्या आएगा total EMF 60 divided by 18 plus 6 यानि के 24 तो current 2.5 आएगा तो current आगया पर आप से क्या पूछा गया है R1 का voltage drop कितना है अब R1 ये रहा R1 ये रहा R1 में current कितना जा रहे 2.5 voltage drop कितना होगा Ohm's law I into R तो current को 18 से multiply कर दे answer 45 volt आएगा तो idea सुझ में आ रहा है कि कैसे first question को करने आपने इसमें without इसमें ठीक है clear है जैसे ये question है इस question में diagram की problem है और कोई problem नहीं है मैं समझा देखता हूँ diagram कैसे है वो ये कह रहा है कि 2 square plates है और एक की length L है A की length 12 है series में connected है आपको ये given है thickness और material सेम है दोनों सेम thickness के है क्या निकालने है दोनों की resistance की ratio निकालने है तो इस diagram को ऐसे समझे ये diagram S है ये square plate है मानलो S ही दिख रही है L by L length है square है L by L length है इसकी thickness ये है पीछे से D मानलो thickness के है तो देखो current ऐसे enter करेगा तो current कितने cross section में enter कर रहा है इस area में से और ये area कितने है ये और thickness के है D तो area के है L into T current कितनी लंबी वायर में जाएगा L तो इसके resistance का formula क्या लगेगा इसका resistance होगी row L और cross section का area कितना है L into T सही है फिर दूसरी वायर है दूसरी वायर निकाल लेंगे तो ऐसी दिखेगी ऐसे ऐसी current एंटर करेगा दूसरी वायर के dimension है 2L into 2L दूसरी वायर का area क्या बनेगा 2L into D cross section 2L into D लंबाई क्या होगी 2L तो resistance क्या बनेगी row 2L by area की जगा 2L into D तो तुम दोनो resistances को divide करके resistance की ratio निकाल सकते हो आलसा point समझ में आ रहा है कि कैसे सोच रहा है तो cross section area कौन सा लेना है जैसे switch वाला नहीं करेंगे end में करेंगे सबसे पहले यह करेंगे यहां से शुरू करते हैं यहां से करेंगे यह वाला question पहले करेंगे यह वाला आपको A और B की equivalent resistance क्या होगी A और B की equivalent resistance क्या होगी सबसे पहले important यह दो wires आपस में intersect कर रही है यह junction है तो imagine करो कि अगर यह potential VA है इस वायर के अंदर कुछ भी नहीं लगा हुआ तो यह वी यह वी यह यह वी वी यह और मालनो junction का potential V0 है तो इसमें potential difference कितने है VA minus V0 इसमें कितने है VA minus V0 तो यह दोनों किसमें connected है in? parallel क्युए पिर देखो यह VB यह V0 यह VB यह V0 potential difference कितने है VB minus V0 यह वी exactly same है तो यह भी किसमें connected है in? parallel तो diagram क्या बना, यह 4 और 4 को तो मैंने छेडा ही नहीं, यह दोनो parallel में, 4 और 4 parallel में, तो answer क्या आएगा 2, 4 और 4 parallel में, तो answer क्या आएगा 2, 2 और 2, series में, तो equivalent diagram clear है, तो इसके अंदर यह दोनों किसमे connected है, series में, तो 4, 4 और 4 किसमे connected है, parallel में, तीनो parallel में, equivalent resistance की value आजाएगा, तो याद रहेगा, corner वाले दो किसमे हैं, side वाले जो in parallel, और answer series में, लेकिन एक question सेम और आएगा, जिसमें वो ऐसे joint नहीं मनाएगा, तो इसका मतलब है, एक resistance है, दूसरी wire इसके ऊपर से निकल गई, बिना touch की, ऐस से, ये diagram अन गया, तो अब आप यहाँ common potential नहीं ले सकते, अब आपको क्या करने है, अब ये wire देख रहे हो, इसमें जो भी current होगा, वो इसमें भी जाएगा, और इसमें जो current होगा, नीचे से इसमें भी जाएगा, तो ये दोनों किसमे connected है in series, क्योंकि current इन में क्या रहेगा सेम, और ये भी दो किसमे connected है in series, फ़रक हो गया, तो समझ में आ रहे है, ध्यान से देखना है, ये joint है, तो parallel, ये joint नहीं है, तो ये series और ये series, तो दो और दो तो लिखी लिया, ये दोनों किसमे connected है, series में, तो अगर ये potential VA तो ये VA, ये VBA, इनके across potential difference VA minus VB, इनके across भी VA minus VB, इसका मतलब ये two or two series में four, और ये four, किसमे connected है in parallel, क्योंकि potential difference corner के exactly same है, तो equivalent diagram क्या बनेगा, दो दो तो रखी लिया, ये दोनों series में, ये दोनों series में, और आपस में ये दोनो parallel में, तो इसका equivalent diagram क्या बनेगा, ये रह, two or two series में four, और ये भी four, two, four, four, two, parallel में, तो दो, चार, चार, दो, parallel में, आई equivalent आगया, क्या circuit break करना आ रहा है, कैसे करना है, कोई doubt इसमें, point समझ में आ रहा है, कैसे break करेंगे इसे, तो अगर ये joint होगा, ये नहीं होगा, इसका logic क्या लगेगा, ठीक है, जैसे, ये question है, मेरे को A और B के बीच में, equivalent resistance निकालनी है, फिर मेरे को A और C के बीच में, equivalent resistance निकालनी है, अब एक चीव important ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, चलो, इससे पहले कि मैं A और B को discuss करूँ, मैं नया question बनाता हूँ, मेरे को A और B के बीच में, equivalent resistance निकालनी है, suppose, important point है, important है, miss निकालेंगे, तो imagine करेंगे, just imagine करो, यहाँ पर एक battery connected है, और जिसे current भीचा, imagine करो, current गया, तो current यहाँ के divide हो जाएगा, फिर ये वाला current भी आगया के divide हो जाएगा, फिर ये वाला current भी आगया के divide हो जाएगा, फिर यहाँ से वापस ऐसी होगा, हर ब्राँच में current होगा, क्यों डाउट इसमें, सही है, current न थोड़ा हम से जादा हुश्यार है, कैसे, current न देख लेता है, dead end है, सड़क तो बंद है, जाने का फाइदा ही नहीं है, current वो रास्ता फॉलो करता है, from a higher potential to a lower potential, तो current बंद सड़कों में नहीं जाता, कि पता लगे यार वायर तो खथम होगा, आपके थुना जाओंगा, तो क्या करेगा, करन, आगे जाएगा, बैक मारेगा, अच्छा, रास्ता नहीं है, वापके गाड़ी थोड़ी नहीं, आगे गई, चलो, reverse गए, चलो, बापे, कैसे जाएगा, रास्ता उसे मिलनी रहा, तो याद रखना, जो वायर हवा में लटकती है, और सर्केट कंप्लीट नहीं करती, उन में करंट जाता ही नहीं, पहली भाप लेता है, कि वो लूज एंड है, उसमें जाना ही नहीं मुझको, तो वो करंट यहीं से यहीं वापस हो जाएगा, जाएगा ही नहीं, और अगर जिसमें करंट नहीं जाता ना, तो कोई भी दुनिया की तार जिसमें करंट नहीं जा सकता ना, वो आपके किसी काम की नहीं उसको उठा के बाहर पहंग दो, तुमने ऐसी वायर का करना गया है, जो करंट नहीं करती, उडा दो इसे, तो आपका डागरम सिर्फ इतना फिर देखो, फिर देखो, कोई बात नहीं, फिर देखो, मेरा क्वेश्चन है, मुझे ए और बी के बीच में निकालना है, ठीक है, यह A और एक B है, एसे लेके, इमेजन करो, हर ब्रांच में करंट जाएगा, लेकि जो करंट यहां जाएगा, जो करंट यहां जाएगा, वो प्रश जाएगा क्योंकि ए से लेके कहा निकलना है उसे बी तक तो इन दो वायर को उड़ा दो चाहिए ही नहीं तो आपका equivalent diagram बस ये बनेगा तो शॉटपट समझ में आ रहा है यहां माली वायर उड़ गई अब question solve हो गया यह तीनों किसमें connected है series में जो answer आएगा इसके साथ हिन parallel में तो यह तीनों series में 30 30 और 10 parallel में 30 x 10 by 30 plus 10 और finally यह तीनों किसमें in series में answer सही है points में आ रहा है कैसे करना है फिर एक बार देखो इस बार equivalent diagram आपको A और C में बनाना है A और C के बीच में equivalent resistance है अब सब में current जाएगा A से C पे land करना है current को imagine करें तो जो current यहां जाएगा फ़र जाएगा end end है इसमें भी नहीं जाएगा तो बस इन में जाएगा तो देखो equivalent diagram में क्या किया बस A और C रख लिया यह वायर का कोई फायदा ने इसमें अब यह दोनों किसमें series 20 यह दोनों किसमें in series 20 2020 किसमें in parallel 10 10 10 10 किसमें in series answer तो समझ में आ रहा है कि यह concept कैसे है में वाले और नीट वाले डाल देते हैं ऐसी वायर बचा confused हो जाते है कि अगर उडा देना है बहुत वायर दिखेंगे loose वायर उडा देना होता है clear है यहां तक जैसे सपोज यह question है इस question में वह यह कह रहा है कि current बताओ 5 ohm resistance में कितना current होगा यह बताओ कितना current जाएगा इसमें बैटरी से जब switch open है और जब switch close है ठीक है तक तो यह देखना है कि इसमें क्या होगा कि अंदर क्या करना है जब यह open है मैंने switch को नहीं दबाया तो current आएगा दोनों में से pass होके यहां चला जाएगा तो total resistance कितनी होगी 5 और 10 series में कितनी 15 तो current क्या होगा e divided by 15 answer ठीक हिसाब clear हो गया लेकिन जैसी आपने इसको दबा दिया यह लो दबा दिया जैसी आपने इसको दबा दिया क्या हुई short circuiting जो current इसमें आएगा और वो देखेगा यहां तो कोई resistance offer नहीं कर रहा सारा का सारा current यहां चला जाएगा हमने capacitor में भी किया था अगर एक ऐसी वायर जोड़ने है जिसकी resistance नहीं है तो current वही रास्ता follow कर लेता है जिसमें उसको resistance offer नहीं होती है तो current नहीं offer कर लिया short circuit हो गया लेने का फाइदा नहीं तो सिरफ कितनी resistance offer कर रहा है पांच तो current क्या होगा 3 upon 5 is the answer answer कोई doubt इसमें सब्सक्राइब रहा है logic का इसका ठीक जैसे यह question capacitor के अंदर भी किया करते थे ऐसे कि अगर आपको 4 resistance given है battery given है आपको यह बताने है यह junction नहीं है प्लीज कोई भी point mark कर रुखे potential difference बताना है A और B का क्या होगा यह question है चलो इसको बाद में देखते हैं पहले यह बताओ कि इसमें से current कितना जाएगा total यह दोनों किसमें in series तो 3 और 1 चार यह भी 4 4 और 4 parallel में तो answer क्या आएगा 2 तो equivalent resistance कितनी आगी 2 clear है series में, series में, parallel में तो total current battery कितना बाहर निकालेगी 10 divided by 2 5 ampere निकालेगी 5 ampere current आगया battery का ठीक है यह 4 ohm है यह 4 ohm है parallel में 4 और 4 2 ohm 4 ohm की जिगा 2 ohm current क्या आएगा 10 upon 2 5 ampere battery में से 5 ampere current आया अब वो दो branches में divide होगा वो देख लेगा कि आगे 4 ohm मिलेगी देख लेगा आगे 4 ohm मिलेगी तो आदा आदा divide हो जाएगा धाई और धाई तो ऊपर गया 2.5 नीचे गया 2.5 तो यह diagram clear है सही है तो आपने ऊपर और नीचे की ब्राच में करंट निकाल दिया clear है put out इसमें अब यह बताओ C का potential बढ़ाई की A का बढ़ाई C का ऐसा क्यों positive capacitor में देखो current की direction हमेशा higher to lower potential होती है इसमें यह चलता है positive negative दिखेगा नहीं तो current की direction is always from higher to lower potential current क्योंकि C से A पे जा रहा है to VC-VA to VC बढ़ा होगा तो बोलो VC-VA क्या होगा ohm दो लगादो current into resistance कितना आगया 2.5 और VC-VB क्या होगा current into resistance यानि ki 7.5 तो क्यों ना तुम दो equations जो आई यानि ki VC-VA is 2.5 और VC-VB is 7.5 के equation को add कर दें subtract कर दें subtract कर दिया cut गया तो क्या हो गया VB-VA solve करके minus 5 आगया लेकिन आपको question में VA-VB पूछा है तो plus 5 is the answer method समझ में आ रहा है क्या करना है इसमें तो पहले current निकाल के इन दो points का potential difference निकाल ले इन दो points का potential difference निकाल ले ohm log से दोनों equation को minus करके अपने पांसर आजाएगा कोई doubt इसमें ठीक है आँ तक एक subjective sheet है